Hello student, my name is Manish. मैं इस वीडियो पर बात करने वाला हूं छत्तीसगढ़ बोर्ड परीक्षा 2022 कक्षा बारहवीं विषय हिंदी सेट ए के बारे में बताने वाला हूं। तो स्टूडेंट, वीडियो को लाइक, शेयर और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर ले। सबसे पहले देखते हैं खंड क, अधोलिखित अपठित गद्यांश को ध्यानपूर्वक पढ़कर इन पर आधारित प्रश्नों के उत्तर लिखिए। जल ही जीवन है, सृष्टि का आरंभ जल से ही है। ये पूरा अपठित गद्यांश सबसे पहले अच्छे से पढ़ लेना है। इसी टाइप के आपके अपठित गद्यांश पहले प्रश्न पर पूछे जाएंगे। टॉपिक दूसरा हो सकता है यहाँ पर। तो इस तरह से आपको इसको अभ्यास करेंगे तो कोई भी दूसरा आपका अपठित गद्यांश प्रश्न में पूछा जाता है वो आसानी से बना सकते हैं। तो इस तरह से आपको पांच क्वेश्चन दो नंबर के रहेंगे और इसका दो क्वेश्चन रहेगा, एक एक नंबर का रहेगा। तो इस तरह से आपको पूछे जाएंगे, अपठित गद्यांश से ही पूछे जाएंगे प्रश्न को। उसके बाद प्रश्न क्रमांक दूसरा दिया है, अधोलिखित काव्यांश को ध्यानपूर्वक पढ़कर काव्यांश दिया है, इस पर आधारित प्रश्नों के उत्तर लिखना है। इसी तरह से आपको एक से दो काव्यांश को अच्छे से तैयारी कर लेना है। आपको कोई भी काव्यांश दिया जाएगा उसका भावार्थ समझकर जो प्रश्न दिया गया है वो सभी का उत्तर आसानी से दे सकते हैं। तो यहाँ पर पहला प्रश्न, ईश्वर के द्वारा प्रकृति के भीतर छिपाया खजाना क्या है। हो सकता है इन्हीं में से ही प्रश्न आपको पूछा जाए, लेकिन आपको काव्यांश को दो से तीन अभ्यास कर लेना है। उसके बाद इनमें से प्रश्न क्रमांक तीन एक निबंध आएगा, जो पहला जो दिख रहा है ऑनलाइन शिक्षा वर्तमान परिप्रेक्ष्य में पर्यावरण प्रदूषण, जहां चाह वहां राह, वैश्विक महामारी कोरोना वायरस। तो ये दो टॉपिक है, अ और द वाला वेरी इंपॉर्टेंट है, आपको 200 शब्दों पर निबंध लिखना है। उसके बाद चौथा प्रश्न देख लेते हैं क्या दिया है, डाकघर की अनियमितता के कारण जो हानि हुई उसके संबंध में डाक तार विभाग को एक शिकायती पत्र लिखी। ये इंपॉर्टेंट है, जो अथवा में दिया गया, अपने प्राचार्य को एक पत्र लिखे जिसमें सहपाठी अशोक चौधरी द्वारा लॉकडाउन की अवधि में प्रशासनिक कार्य के लिए उन्हें सुशोभित करने का अनुरोध किया गया, सम्मानित करने का अनुरोध किया गया। हो पाँच नंबर का प्रश्न इसी तरह से आपको तैयार करना है। उसके बाद आ जाता है पत्रकारिता से प्रश्न आएंगे, चार अंक के प्रश्न होंगे। जरूरी नहीं है जनसंचार क्या होता है, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको नेक्स्ट वीडियो पर बताऊंगा। एडवोकेसी पत्रकारिता क्या है, हिंदी वेब जगत में कौन सी पत्रिका चलन में है, रेडियो द्वारा प्रसारित समाचार पत्र के प्रमुख भाग लिखिए, कार्टून कोना किसी भी समाचार पत्र को किस प्रकार प्रभावशाली बनाता है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। कहानी के तत्वों के नाम लिखना है, आपको इसका उत्तर मॉडल पेपर में पहले बता दिया है तो आप वहां पर जाकर जरूर देखिए उसको। अधूरी कहानी को पूर्ण करना है, तो ये आपको समझने में हेल्पफुल करेगा। सारा तीनों सेट आपको वेबसाइट पर मिलेगा, वहां पर जाकर देख सकते हैं। शहरों में पेयजल की समस्या पर फीचर आलेख, तो फीचर आलेख आएगा। फीचर आलेख आपको एक प्रैक्टिस करा दूंगा, कौन कौन सा आ सकता है। नेक्स्ट वीडियो के लिए आप लोग तैयार रहना। संचार माध्यमों में कार्य करने वाले पत्रकार कितने प्रकार के होते हैं, संक्षेप में समझाकर लिखिए। फिर आपको काव्यांश दिया गया है, तो काव हिंदी के पेपर में आपको घबराना नहीं है, ज़्यादा से ज़्यादा अंक आप प्राप्त करेंगे। तो इस तरह से सबसे तेज बौछार गई, भादो गया, सवेरा हुआ, तो इस तरह से आपको इसमें से तीन प्रश्न पूछे जाएंगे। थोड़ा सा आपको थोड़ा दो से तीन लाइन हर उत्तर को आपको देना होगा। हर काव्यांश के आपको कवि के नाम याद होने चाहिए, तो कवि के अनुसार शरद कहाँ और किस प्रकार पहुंचा, तो इसको आप पहले अच्छे से पढ़ लेंगे, काव्यांश को, उसका भावार्थ को समझेंगे और जैसा यहाँ पर प्रश्न दिया गया उसी के आधार पर इसका उत्तर देंगे। उसके बाद नौवां प्रश्न आ जाता है आपका, निम्नलिखित काव्यांश को पढ़कर नीचे दिए प्रश्नों का उत्तर देना है। नभ में पाती बंधे बगुले के पंख, तैरती सांच की सतेज श्वेत काया। तो इस तरह से आपको इसमें भी चार अंक के प्रश्न पूछे गए, दो दो अंक के प्रश्न हैं। शिल्प सौंदर्य करने के लिए आपको प्रश्न दिया जाता है, काव्यांश पर आधारित प्रश्न। इस तरह से दोनों प्रश्नों को आपको उत्तर देना है। काव्यांश के लिए लगभग दो से तीन काव्यांश अपने पाठ्य पुस्तक से अलग कर ले और उसको अभ्यास करे, तो बाकी कोई भी काव्यांश आपको पूछा जाए प्रश्न में वो आसानी से कर पाएंगे। उसके बाद आ जाता है जिन जल्दी जल्दी ढलता है कविता में बच्चों की प्रत्याशा को कवि ने किस प्रकार प्रस्तुत किया, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस साल के लिए भी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। कवितावली में उद्धरित छंदों के आधार पर स्पष्ट करें तुलसीदास को अपने युग की आर्थिक विषमता की अच्छी बात समझ है। उसके बाद आपका आया है अधोलिखित गद्यांश को पढ़कर, ये गद्यांश दिया हुआ है सफिया के बारे में, तो सफिया यानी कि पाठ पर आधारित ये आपको गद्यांश दिया गया, गद्यांश के आपको उत्तर देना है। तो ये सारा चीज़ आपको अच्छे से प्रैक्टिस करना है, अभ्यास करना है। उसके बाद आ जाता है सातवां पेज, निम्नलिखित प्रश्नों का उत्तर देना है। तो ये आप सब समझेंगे तो आपका निश्चित तौर पर जो 2 मार्च को पेपर होने वाला है हिंदी का, वो आसानी से आप कर सकते हैं। मैं जो चीज़ बता रहा हूँ उसको अगर ध्यान से समझेंगे तो आप हिंदी में ज़्यादा से ज़्यादा स्कोर करेंगे। आदर्श निबंध की विशेषता लिखिए, इंपॉर्टेंट है, इस साल भी आपको करना है क्योंकि व्याकरण खंड के प्रश्न नहीं बदलते हैं। लड़कों ने टोली को क्या नाम दिया? काले मेघ पानी दे पाठ के आधार पर उत्तर लिखिए और सारा प्रश्न ब्लूप्रिंट के अकॉर्डिंग ही आएगा। तो ये सारे प्रश्नों को देख लेना है। इसमें से जो तेरहवा का अथवा प्रश्न है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यशोधर बाबू की पत्नी समय के साथ ढल सकने में सफल होते, लेकिन यशोधर बाबू असफल रहे, ऐसा क्यों? चार कारण लिखिए। उसके बाद सभी प्रश्नों को यहाँ पर देख लेना है। सिंधु सभ्यता आडंबर वाला जो क्वेश्चन था वो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सभी प्रश्न कुछ कुछ क्वेश्चंस इसमें से रिपीट होंगे, लगभग टेन परसेंट भी आपका रिपीट होता है तो भी आपके दस अंक यहाँ से हो जाते। तो इसमें से आपको तैयारी बिल्कुल अच्छे से कर लेना है। तो thank you for watching video, subscribe the channel, thank you.